Hello बच्चा पार्टी, कैसे हैं सभी लोग? आई होप कि सब बढ़िया होंगे एंड पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। So welcome back to the channel, my name is Tapper Omar and in today's video finally we are going to start our organic chemistry chapter 10, that is haloalkanes and haloarenes. तो भाई इतना डिमांड थी तुम लोग की ऑर्गेनिक के पीछे, तो okay I know I am late, I am extremely sorry for that, I know तुम लोगों की डिमांड जो थी तो वो एकदम सही भी थी, उस टाइम पे मैं रिकॉर्ड नहीं कर पा रही थी, but yes I am here with this chapter and let's get started. ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं चैप्टर को, हेलो एल्केन्स हेलो एरीन्स। तो नाम का मतलब थोड़ा सा समझ लेते हैं, ठीक है, दोनों का मतलब। तो अगर इस नाम को आप बहुत ध्यान से सुनो तो हेलो एल्केन्स, तो हेलो मैम, हेलो बच्चों, एल्केन्स। अब अगर आपकी पहली चीज़ तो अच्छा पहले हाँ yes one more thing very important, कुछ बच्चों की बेसिक्स uh, जो ऑर्गेनिक की होती है ना वो बहुत वीक होती है, राइट? नो इशू, ऑब्वियसली बहुत लोगों की होती है। तो टेंथ और इलेवेंथ में बहुत ज़्यादा, अच्छा इलेवेंथ तो मैम आप जोड़ा ही मत करिए ना, तो टेंथ और इलेवेंथ में बहुत ज़्यादा फोकस जो होता है वो पीछे हो जाता है और या फिर नहीं कर पाए किसी वजह से, तो उनकी बहुत ज़्यादा उनको डर लगता है ट्वेल्थ से। बिल्कुल मत डरना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला, क्योंकि जब मैं आपको कोई भी चीज़ पढ़ाऊंगी मैं उसी टाइम पे आपको उसका बेसिक भी क्लियर करती जाऊंगी। Like for an example, just for an example, alkanes आपने टेंथ में भी पढ़ा है, आपने इलेवेंथ में भी पढ़ा है, बट स्टिल अगर यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी मैं आपको समझा दूंगी, ठीक है। तो वो मत सोचना कि इस इधर पढ़ने के लिए आपको कोई पहले वीडियोस देखने पड़ेंगे, बिल्कुल भी नहीं ऐसा है, ठीक है। चलो अब बहुत ज़्यादा बेसिक पे भी तुम लोग मत कहना, ये तो मेरा सिर्फ एग्जाम्पल था। <laughs> हेलो एल्केन्स, नाम समझ में आ रहा है, something halo and alkanes, right? दो वर्ड्स में ये चीज़ टूट रहा है, halo alkanes and halo arenes में। पहले हेलो एल्केन्स की बात करते हैं तो दो वर्ड में ब्रेक हो रहा है, हेलो एंड एल्केन्स। चलो <clears throat> हेलो क्या होता है, तो जब यहाँ पे बच्चों हेलो बोल रहा है वो, तो उसका मतलब है हेलोजन, ठीक है। जब वो हेलो बोल रहा है तो वो ये वाला हेलो नहीं, वो हेलोजन वाला हेलो बोल रहा है, ठीक है। हेलोजन्स क्या होते हैं यार? Fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, right. तो ये हमारे हेलोजन्स होते हैं इस तरीके से। एरी एल्केन्स, जब बात आ रही है उसके एल्केन्स की, तो बेटा एल्केन क्या होता है? एल्केन मान लो कार्बन कार्बन की चेन है, राइट। कार्बन कार्बन की चेन जो है उसमें सिंगल बॉन्डेड है कार्बन कार्बन, ठीक। तो अगर सिंगल बॉन्डेड है तो वो एल्केन कहलाते हैं, डबल बॉन्ड है तो वो एल्कीन कहलाते हैं, एंड ट्रिपल बॉन्ड है तो वो एल्काइन कहलाते हैं, ठीक। इसको हम आर से डिनोट करते हैं, ठीक है। सो हेलोजन और एल्केन की कोई यहाँ पे बात होगी, पहले तो इतना समझो, अब आगे जानते हैं क्या होता है। चलो, तो अगर हेलो एल्केन्स की बात करते हैं तो वो बोलते हैं कि जब आप किसी कार्बन के साथ हाइड्रोजन कनेक्टेड है, ठीक है, कार्बन के साथ हाइड्रोजन कनेक्टेड है, आपको करना क्या है, आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको हेलोजन को लगाना है और उसके एक हाइड्रोजन को निकालना है। बात सुन भाई, हमने एक हाइड्रोजन निकाला, एक हेलोजन लगाया, तो उसको क्या बोलेंगे, हेलो एल्केन।
थोड़ा थोड़ा समझ में है, चलो समझाते हैं और अच्छे से। सो, अगर मैं डेफिनेशन रीड करूंगी तो देखो क्या बोल रहा है, एकदम हरियाली टाइप की पीपीटी है आज, राइट, एकदम ग्रीनरी है पूरे में। तो ध्यान से पढ़ते हैं इसको। The replacement of one और more hydrogen atoms of an alkane. किसका रिप्लेसमेंट? हाइड्रोजन का। किसका रिप्लेसमेंट? हाइड्रोजन का, एल्केन में से, by an equal number of halogen atoms. किससे रिप्लेस कर रहे हो? हैलोजन से। So that result in the formation of alkyl halides और हेलो एल्केन्स। ठीक है, एल्काइल हैलाइड और हेलो एल्केन एक ही बात होती है। ठीक है, हेलोएरीन का भी नाम होता है, दोनों बता देंगे। अभी हम हेलोजेंस की, हेलो एल्केन्स की बात करते हैं केवल। सिंपल बोल रहा है कोई भी एक एल्केन ले लो। क्या एल्केन याद है बच्चों? एल्केन अभी अभी बताया, सिंगल सिंगल बॉन्डेड है। चलो आ, मीथेन से लेते हैं। ठीक, आपने एक मीथेन लिया। मीथेन क्या होता है? Methane is basically C H four. ठीक, मेथ यानी कि सिंगल कार्बन। ये सब पता है ना सबको, रूट वर्ड्स होते हैं, मेथ, एथ, प्रॉप, ब्यूट। तो इसको कैसे लिखेंगे? मेथ यानी कि एक कार्बन। अब कार्बन क्या होता है यार? टेट्रावेलेंट होता है, ये आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा। कार्बन हैज अ टेट्रावेलेंसी, चार वैलेंसी होती है, तो इसके चार वैलेंसी है। तो ये कार्बन देखो चार वैलेंसी है, तो कितने कार्बन का केवल एक मेन दोस्त है। जैसे आप होते हो ना, बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स होते हैं, लेकिन जब कोई प्रॉब्लम पड़ती है तो सिर्फ एक या दो कुछ बहुत स्पेसिफिक फ्रेंड्स होते हैं जो आते हैं। कार्बन के में केस में सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन उसका बेस्ट फ्रेंड होता है। ठीक है, तो जब इसको जरूरत पड़ती है हाइड्रोजन को बुला लेता है। कितनी वैलेंसीज है? चार, तो यहाँ पे चार हाइड्रोजन आ गए। ठीक, देन एथ, एथ यानी कि दो कार्बन। अब देखो दो कार्बन तो हो गए, कितनी वैलेंसी रह गई? One two three, one two three, तो सी टू एच सिक्स। ठीक, तो ये एथ इथेन हो गया। एन यानी कि सिंगल सिंगल बॉन्ड लग रहा है। ठीक है, तो ये बहुत बेसिक मैंने बता दिया, फिलहाल इसकी जरूरत नहीं है यहाँ पे। अब मैंने मान लो आपसे बोला कि बच्चों जब हमने मीथेन को उठाया, दैट इज सी एच फोर को उठाया, इसमें हम रिप्लेसमेंट कर रहे हैं, यानी कि हम इसमें क्या कर रहे हैं? रिप्लेसमेंट कर रहे हैं, दैट इज एक हाइड्रोजन को ले ले रहे हैं। हमने मान लो इससे एक हाइड्रोजन ले लिया, आप ज्यादा भी कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, बोल रहे हैं ना एक और एक से ज्यादा, ठीक है। एक हाइड्रोजन को निकाला, माइनस हाइड्रोजन किया, प्लस एक एक्स को डाला। अब मैम ये एक्स कहाँ से आ गया? तो ये जो आपने हेलोजन मैंने बताया उनको आर भी बोलते हैं, सॉरी हेलोजन जो मैंने आपको बताया उनको एक्स भी डिनोट करते हैं। ठीक है, एल्केन है तो आर लिख देंगे, हेलोजन है तो एक्स लिख देंगे, सिंपल। तो मैंने अगर इससे एक एच हटा दिया, इसमें एक एक्स डाल दिया, तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा? ध्यान से देखो, इसका फॉर्मूला समथिंग इस तरीके से होगा, सी एच थ्री एक्स।
राइट, ये सबको दिख रहा है। तो यहाँ पे जो ये कंपाउंड बना है ये है हमारा, या ये पूरी चीज जो है, चलो कंपाउंड हटाओ, ये जो पूरी चीज है this is leads to the formation of haloalkanes. क्या ये बात सबको समझ में आ गई? हेलो एल्केन्स क्या होते हैं? रिप्लेसमेंट होता है। मैं देखो एक एक चीज आपको डिटेल में पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है, चाहे जो हो जाए। हाँ, मैं, अ, जल्दी जल्दी करने के लिए मैं वीडियोस जल्दी जल्दी नहीं बनाऊंगी, जल्दी करने के लिए मैं वीडियोस अपलोड जल्दी जल्दी कर दूंगी, ठीक है। लाइक मैं बना के पर डे अपलोड, जैसे अभी तक आपका आई गेस कुछ एक शेड्यूल चलता था, राइट, एम डब्ल्यू एफ, लेकिन लास्ट चैप्टर जो आपका अपलोड हुआ है उसमें भी ध्यान से देखो तो मैंने उसको कंटिन्यूअस अपलोड कर दिया है, राइट, पूरे वीक में आ गया उसका चैप्टर। तो ऐसे ही मैं इसके साथ भी कर दूंगी, नो इश्यू, अ, उसमें आपको जल्दी हो जाएगी, ठीक है, लेकिन टॉपिक नहीं छोड़ना है जल्दी के चक्कर में। तो अब आपको समझ में आ गया हेलो एल्केन्स क्या होता है। मैं जल्दी से एक बार रिपीट, रिपीट करती हूँ। The replacement of one और मोर हाइड्रोजन एटम, एक या एक से ज्यादा हाइड्रोजन एटम को रिप्लेस कर देंगे of an alkane by an equal number. This is again important कि जब आप हाइड्रोजन हटा रहे हो तो जितने हाइड्रोजन हटा रहे हो उतने ही आप हैलोजन्स लगा रहे होगे, ठीक है, इसीलिए तो उसकी वैलेंसी फुलफिल होगी ना, four valencies. So by an equal number of halogen atom results in the formation of alkyl halides. ये भी याद रखना, एल्काइल हैलाइड्स बोलते हैं हम हैलोजन्स को, ठीक है। तो results in the formation of alkyl halides या फिर जिसको हम बोलते हैं हेलो एल्केन्स, ठीक। नीचे वाली इक्वेशन समझ गए होगे, कोई भी एक, अ, हमने कंपाउंड लिया, अ, कोई भी एक एल्केन कंपाउंड लिया, उसमें हाइड्रोजन को निकाला, हैलोजन को डाला, तो जो कंपाउंड बन के आएगा वो हमारा हेलो एल्केन कहलाएगा। तो हेलो एल्केन सबको समझ में आ गया ना? चलो okay, uh, take the screenshot if you want, ये रेज कर देती हूँ मैं, ठीक है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। ओके नेक्स्ट, हेलो एरीन्स। अब ये हेलो एरीन्स क्या होता है? देखो जब एरीन की बात हो रही है पहली चीज तो aroma, arene, what is this aroma, what is this arene, तो इसका मतलब देखो पहली चीज तो बेंजीन से समथिंग बात हो रही होगी यहाँ पे, ठीक है, बेंजीन रिलेटेड। बेंजीन जानते हो, कार्बन कार्बन की एक रिंग जो बन जाती है, आपने पढ़ा होगा हमेशा वो भी। अ, चलो इसको रीड करते हैं एक बार। When hydrogen atoms attached to a benzene, when hydrogen atom attached to a benzene rings और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स, उसको एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। एरोमा मीन्स स्मेल होती है, ठीक है, so that is known as aroma. और aromatic hydrocarbons are replaced by, यहाँ पे भी सेम चीज हो रही होगी, रिप्लो-, रिप्लेस करेंगे हेलोजन से। Uh, the compounds that are formed are known as haloarenes या फिर इसको बोलते हैं एराइल हेलाइड्स, ठीक है, एराइल हेलाइड्स। कंफ्यूज तो नहीं हो रहे? यहाँ पे एराइल हेलाइड नहीं लिखा है, यहाँ पे एल्काइल हेलाइड मिला है। आज का जो टॉपिक है हमारा उसमें हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, और इतनी कंफ्यूजन होती है बच्चों को, इतनी ज़्यादा कंफ्यूजन होती है क्लासिफिकेशंस में कि अरे अभी विनाइल बोला आपने, अब आप विनाइल को, अ, एल्काइल बोल रही हैं, अब आप एराइल बोल रही हैं, ये वो वो ये, बहुत कंफ्यूजन होती है। पूरी कंफ्यूजन क्लियर कर देंगे आप पे, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत तो उसमें क्योंकि नाम बहुत सिमिलर रहता है तो इसीलिए बहुत लोगों को हो जाती है कंफ्यूजन, ठीक है।
सो, ऐसे यहाँ पे देखो alkyl halide is haloalkane but aryl halide जहां पे हो जाएगा it will known as haloarenes, ठीक है। हाँ, तो मतलब सिंपल सी बात है, एक बेंजीन रिंग है आपके पास, ठीक, एक बेंजीन रिंग हो गई, छह कार्बन की रिंग जो है, ठीक है, वो बेंजीन रिंग हो गई। इसमें से आपने क्या किया, एक हाइड्रोजन को हटा दिया, इसी में आपने क्या किया, हाइड्रोजन को हटा दिया और हैलोजन को जोड़ दिया, तो ये बन जाएगा हमारा हेलो एरीन। एक तो मुझसे ये रिंग सही से नहीं बन रही है, हेलो एरीन, ठीक। आपने क्या किया, एक हाइड्रोजन को हटा दिया, हैलोजन को लगा दिया, इसको बोलेंगे हेलो एरीन, ये एक्स बना हुआ है, ठीक है, ठीक, तो हेलो एरीन बन गया, सिंपल। तो हाइड्रोजन एटम अटैच है बेंजीन से और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन या aromatic hydrocarbon are replaced by halogen, उसको हैलोजन से हमने रिप्लेस कर दिया तो वो हो गया हमारा haloarene. Atoms the compounds that are formed are known as haloarene or arylic या sorry aryl halides. Is this thing clear? Note करो जल्दी से, स्क्रीनशॉट लेना, you can take the screenshot also. ठीक है, ले लिया होगा सबने। तो यहाँ पे एक हमारा हेलो एरीन बन गया, सिंपल। आगे चले, ओके नेक्स्ट क्लासिफिकेशन। तो यही है वो सरदर्द, क्लासिफिकेशन ऑफ एल्काइल या एराइल हेलाइड्स, ठीक है, किस तरीके से क्लासिफाई होते हैं एल्काइल हेलाइड या एराइल हेलाइड, यानी कि हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स। अब ये जो क्लासिफिकेशन है ये दो बेसिस पे किया जाता है, ठीक है। फर्स्ट होता है number of carbon atoms, on the basis of number of halogen, sorry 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 I said carbon, on the number, on the basis of number of halogen, कितने हैलोजन लगे हुए हैं एक पर्टिकुलर कार्बन से, एक पर्टिकुलर एल्केन से, उस पर डिपेंड करेगा। सेकेंड होता है on the basis of hybridized state of carbon to which halogen is attached. Hybridized, अब कार्बन की तो भाई दो ही हाइब्रिडाइजेशन स्टेट होती है, sp2, sp3, ठीक है। तो या तो पहला क्लासिफिकेशन होगा ऑन द बेसिस ऑफ कितने हैलोजन उससे अटैच्ड है, दूसरा क्लासिफिकेशन होगा on the basis of hybridized state of carbon, जो कि होता है या तो sp2 या तो sp3, ठीक, sp2 और sp3, दो तरीके से ये हाइब्रिडाइज स्टेट में होता है। अब इसके फर्दर प्रॉब्लम कहाँ आती है, यहाँ पे प्रॉब्लम बच्चों को नहीं आती है, यहाँ तो वो खुशी खुशी एकदम बैठे होते हैं, अरे चलो मैम ने क्लासिफिकेशन, हमको तो कंफ्यूजन नहीं आ रही है। कंफ्यूजन ये आती है कि इसके फर्दर पार्ट्स होंगे, इसके फर्दर पार्ट्स होंगे, इसके होंगे एंड सो ऑन, तो वहां पे कंफ्यूज होना इंसान शुरू कर देता है, ठीक है। तो लेकिन नहीं होना है, चलो मैं समझाती जाऊंगी आपको जल्दी जल्दी से। फिलहाल दो बे-, दो क्लासिफिकेशन है, अब इसका फर्दर दो क्लासिफिकेशन है, ठीक है। अब इस वाले का sp3 hybridized state का फर्दर तीन क्लासिफिकेशन है, ठीक है, एंड sp2 वाले के फर्दर दो क्लासिफिकेशन है, ठीक है। On the basis of number of hydrogen या नंबर ऑफ हैलोजन जो लिखा हुआ है, ये भी तीन क्लासिफिकेशन इसके होते हैं, ठीक है। इसको लिख दूं मैं यहीं पे या बाद में लिख दूं? एक होता है आपका मोनो हैलोजनेटेड, डाई हैलोजनेटेड या ट्राई हैलोजनेटेड। तो मैं अभी आपको पहले समझा देती हूँ, फिर यहाँ पे नोट कर दूंगी, ठीक है। तो नंबर वन हम ये पढ़ने वाले हैं, on the basis of number of halogen. भाई कितने हैलोजन लगे हुए हैं उस पर भी तो डिपेंड करेगा। तो स्टार्ट करते हैं classification of halogen compounds. Number one, classification on the basis of number of halogen atoms present. Clear है क्या बोल रहा है? देखो, the halogen derivatives of hydrocarbons are classified as mono, di, tri और पॉलीहैलोजन कंपाउंड्स। भाई कितने हैलोजन हो सकते हैं? एक हैलोजन है तो यार मोनो हैलोजनेटेड, दो हैलोजन है तो डाई हैलोजनेटेड, तीन हैलोजन है तो ट्राई हैलोजनेटेड, एंड अगर तीन से ज्यादा है तो पॉलीहैलोजनेटेड एटम्स, ठीक है। तो ये जो हैलोजन कंपाउंड्स हैं, ये जो हमारे कंपाउंड्स हैं, ये हैलोजन में कुछ तरीके से डिफाइन है नंबर ऑफ हैलोजन के बेसिस पे। एक है तो मोनो हैलोजनेटेड, दो तीन चार बता दिए सारे, राइट। तो वो बोल रहे हैं कि जो हैलोजन डेरिवेटिव्स हैं हाइड्रोकार्बन के, वो क्लासिफाई हैं मोनो, डाई, ट्राई और polyhalogen compounds according to the number of halogen atoms present in their molecular structure. किसके अकॉर्डिंग है? जितने हैलोजन प्रेजेंट, प्रेजेंट है उसके अकॉर्डिंग वो बने हुए हैं। जैसे कि number one is monohalogenated compounds, या इसको मोनोहैलोजेंस भी बोलते हैं। देखो मोनोहैलोएल्केन्स भी बोल सकते हो, मोनोहैलोजिनेटेड कंपाउंड्स भी बोल सकते हो, ठीक है। जो कंपाउंड फॉर्म होगा that will known as mono, mono नहीं, I am saying mono, monohalogenated compounds, ठीक है। नाउ नाम से ही समझ गए हो, मोनो मतलब मैम वन, हैलोजन मतलब उसमें हैलोजन होगा। So haloalkanes that have only one halogen group attached to the carbon chain are known as monohaloalkanes. वो हैलोजन जिसमें सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ कितने, एक हैलोजन ग्रुप अटैच होगा किसी भी कार्बन चेन से, तो उसको हम बोलेंगे मोनोहैलोएल्केन्स, ठीक है। Okay, for example methyl fluoride. Methyl क्या होता है यार? इथाइल, मिथाइल, इथाइल, ये सब आपने पढ़े होंगे। जैसे कि मिथाइल होता है सी एच थ्री और क्या बोल रहे हैं फ्लोराइड, तो एफ। तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया? ये हो गया मोनोहैलोजिनेटेड। सिर्फ एक कार्बन चेन से, मतलब जो कार्बन की जो, जो, जो भी कार्बन कंपाउंड है उससे सिर्फ और सिर्फ एक हैलोजन कनेक्ट है। देखो कार्बन की वैलेंसी अभी भी बताई चार, वन टू थ्री फोर, तो वो एक हाइड्रोजन आया, दूसरा आया, तीसरा आया, और चौथे में हमने क्या लगा दिया, माइनस कर दिया हाइड्रोजन, प्लस कर दिया हैलोजन, तो क्या बन गया यहाँ पे एक्स। तो ये जो बना, अब ये जो एक्स है यहाँ पे हमने फ्लोरीन रखा है तो इसकी जगह एफ लिख देंगे, ब्रोमीन रखा होता तो बी आर लिख देते, ब्रोमीन रखा होता तो उसको बोलते हैं मिथाइल ब्रोमाइड, मिथाइल क्लोराइड, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो पहला एग्जाम्पल तो हो गया आपका मिथाइल फ्लोराइड।
Second ethyl chloride, ethyl, ethyl is basically C two H five, chloride लगाया तो सी एल, तो इथाइल क्लोराइड। देखो दो कार्बन की चेन है, तो दो कार्बन है, सॉरी दो कार्बन बाउंडेड है, बॉन्डेड है एक बॉन्ड से, सिंगल बॉन्ड हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। ये जो S P three S P two अभी बताऊंगी तो उसमें आपको और अच्छे समझ में आएगा, एक सिंगल बॉन्डेड होता है हमेशा, एक डबल बॉन्डेड होता है, ठीक है। तो फिलहाल C two H five C L, तो इसको बोलेंगे इथाइल क्लोराइड। Then आइडोबेंजीन, यानी कि एक बेंजीन रिंग है, एक क्या है, बेंजीन रिंग है, जो मुझे बनाना अच्छे से नहीं आता है, ओके मैम चलो ठीक है, ठीक है। एक बेंजीन रिंग है, उसमें क्या लगा है, आइडो, आइडो, एक्स की जगह आई लिख देंगे, ठीक। ये हमारी बेंजीन रिंग थी, साथ में लगा iodo, so it was, it will known as iodobenzene. क्या ये मोनोहैलोजिनेटेड है? ध्यान से देखो, बिल्कुल है भाई, एक हैलोजन लगा है बेंजीन में कार्बन से, सो ये मोनोहैलोजिनेटेड है, सिंपल बात समझ में आई। चलो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, मेरे ख्याल समझ गए होगे मोनोहैलोएल्केन्स क्या होते हैं, ठीक है। आप कुछ भी ले सकते हो इसमें, C H three C L भी हो सकता है, सी एच थ्री आइडो भी हो सकता है, ब्रोमो भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। जल्दी से इसको स्क्रीनशॉट लो। नेक्स्ट, ये जो मोनोहैलोजिनेटेड है ये फर्दर 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री में क्लासीफाई होते हैं, लेकिन ये क्लासिफिकेशन अभी मैं नहीं बताऊंगी, वो इसलिए क्योंकि इसी के आगे ये जो मोनोहैलोएल्केन्स है आपको सबसे ज्यादा मोनोहैलोजिनेटेड को सबसे ज्यादा पढ़ना है आपके कोर्स में, ठीक है। तो ये जो मोनोहैलोजिनेटेड है इनमें सबसे ज्यादा क्या आपको पढ़ना है, इसमें सबसे ज्यादा आपको एल्काइल हैलाइड्स के बारे में पढ़ना है, इन्हीं को बोलते हैं, इन्हीं को आगे फर्दर आप लेके जाओगे तो यार वो इतना ज्यादा उसी में सारी चीजें समझ लोगे, तो यहाँ पे मुझे बहुत जरूरत नहीं है, still I tell you bit of it. The monohalogen derivatives are further classified as primary, secondary and tertiary alkyl halides. It has been discussed in the haloalkanes below. ठीक है, जब मैं haloalkanes आपको पढ़ाऊंगी उसमें मैं आपको ये बात बताने वाली हूँ। अभी के लिए यहाँ पे छोड़ देते हैं कि ये जो आपका मोनोहैलोएल्केन्स हमने पढ़ा है ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है फर्दर, जिसको हमने बोला 1 डिग्री, 2 डिग्री एंड 3 डिग्री, ठीक है। अभी इस पे आते हैं हम लोग, वापस से आएंगे इसी वाली स्लाइड पे, नेक्स्ट पे आते हैं फिलहाल। डायहैलोजिनेटेड कंपाउंड्स, क्या मुझे बहुत ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है? डाई मींस, डाई मींस दो, हैलोजिनेटेड मींस, हैलोजिनेटेड मीन हैलोजन लगा होगा, तो डाईहैलोजिनेटेड कंपाउंड्स यानी कि जिसमें दो हैलोजन लगा हो। अब ये फर्दर दो टाइप से होते हैं और यहीं पे बच्चे को कंफ्यूजन एकदम शुरू होना एकदम स्टार्ट हो जाती है, यहीं से एकदम कंफ्यूजन बूस्टअप हो जाती है, राइट। डाईहैलोजिनेटेड कंपाउंड्स, यार देखो दो हैलोजन लगा होगा तो कुछ ध्यान से सोचो, दो हैलोजन तो दो तरीके से लग सकता है। मैम हम तो ध्यान से नहीं सोच पा रहे, या आप ही समझ पा रही हैं ना, यही सोच रहे हो ना मन में, बताते हैं। Haloalkanes that have two halogen group attached to the carbon chain are known as dihaloalkanes. वो हेलोएल्केन जिनमें दो हैलोजन ग्रुप दो हेलोजन कनेक्टेड होंगे बोल लो, उसको बोलेंगे हम डाई हेलोजनेटेड कंपाउंड्स। कैसे हो सकते हैं दो हेलोजन मतलब connect? I am actually confuse about saying connected, connected ही नहीं निकल रहा है मेरे मुंह से। देखो बात को ध्यान से समझो, क्या मैं ये बोल सकती हूँ कि ये हमारा सी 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 भाई कार्बन की चेन है, नो मैटर क्या है आगे, कार्बन की चेन है यहाँ फिलहाल, ठीक है। हाइड्रोजन फिल कर लेंगे अभी। यार वो बोल रहे हैं दो हेलोजन कनेक्ट है, चलो करते हैं जरा कनेक्ट, एक ये हो गया, एक ये हो गया। क्या ये बात सही है? क्या इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन हो सकता है? अब मैं ज़रा आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करती हूँ। वन टू, ठीक है मैम, ठीक है, यहाँ तक तो हमें अभी भी कंफ्यूजन नहीं हुई। ये, ये क्या ये सही है, क्या ये सही है या गलत है? अब इसको तुम लोग ये मत बोलना मैम ऊपर नीचे करिए, अ, उसको, तो चलो ऐसे कर लो। अब बताओ दोनों ही सही है मैम, दोनों में हमें दिख रहा है कि दो हेलोजन लगे हुए हैं, यानी कि हेलोजन जो हम लगा रहे हैं, जब हम डाई हेलोजन की बात कर रहे हैं तो दो तरीके से वो लग सकते हैं, एक या तो बगल बगल वाले कार्बन में, एक या तो उसी कार्बन में। क्या ये बात ध्यान दी आप लोगों ने? अच्छा चलो यहाँ पे इस बात को समझो। These are further divided into two groups. Dihalogenated further दो ग्रुप्स में डिवाइडेड है, जिनको हम बोलते हैं जेमिनल एंड विसिनल। क्या बोलते हैं? Geminal and vicinal. चलो जेमिनल के बारे में बात करते हैं। मैंने आपको एग्जांपल समझाया ना, अभी यहाँ पे और समझो। Geminal dihalides have both halide groups attached to the same carbon atom of the compound. ठीक है, यहाँ तक है इसकी डेफिनेशन ऑफ द कंपाउंड। कौन होगा इन दोनों में से जेमिनल? आप समझे ना बात को, ये वाला जेमिनल है, यानी कि एक ऐसे टाइम एक ऐसा कंपाउंड बन रहा होगा, यानी कि कार्बन कार्बन कनेक्टेड है, लेकिन जो हेलोजन दो लगे हैं, हमेशा दो लगेंगे डाई हेलोजनेटेड में, दो लगे हुए हैं, लेकिन कौन से वाले पे दो लगेंगे ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा जेमिनल एंड विसिनल से। ठीक है, जेमिनल की बात करें तो खुद का उस पे देखो, अ, कुछ ऐसे टाइप के लोग होते हैं हमारे लाइफ में, आप लोग के फ्रेंड्स, फैमिली मेंबर्स, कोई ना कोई तो हो गई। एक तो ऐसे लोग होते हैं जो जब बात करते हैं तो उन्हें दूसरों की बातों में बड़ा इंटरेस्ट होता है कि दूसरों के यहाँ क्या हो रहा है या क्या हुआ था या क्या हो गया है या क्या होगा, राइट। एक ऐसे लोग होते हैं जो अपनी ही जिंदगी में बहुत खुश होते हैं, अपनी जिंदगी में ओवर ऑब्सेस्ड होते हैं खुद से, राइट, कि भाई कोई बात होगी अपनी बात अपने लिए, राइट। तो यहाँ पे उन दो लोगों को जरूर याद रखना, एक जो दूसरों की बात कर रहे होंगे, दूसरों से फायदा होगा, दूसरों से फर्क पड़ेगा, दूसरा जो खुद के ऊपर होगा। ठीक है, यहाँ पे जब हम जेमिनल की बात करेंगे तो ये कैसा इंसान है बेचारा, ये वो इंसान है जो खुद, खुद से सेल्फ ऑब्सेस्ड वाला पर्सन है। ठीक है, तो ये सेल्फ वाला पर्सन है जो अपने बारे में हमेशा बात करता है। ठीक है, अभी आपको लग रहा होगा कि यार ये मैम क्या बोल रही हैं, जब आप इस पर कंफ्यूजन आगे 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 हर जगह पे होता जाएगा कि इसने उस कार्बन के साथ लगा हुआ है, इस कार्बन या खुद के कार्बन, तो इन दो लोगों से हमें हमेशा याद रख लेनी है बातों को। ठीक है, जेमिनल की बात करेंगे हमेशा सेम कार्बन से अटैच होगा, यानी कि एक ही कार्बन।
कार्बन मतलब सॉरी जितने भी, लेकिन जो भी ये, अ, हैलोजन है ये एक ही कार्बन से अटैच होगा, हमेशा एक ही कार्बन से अटैच होगा। हैलोजन एक है, दो हैलोजन एक कार्बन से अटैच है, जेमिनल। दो हैलोजन अलग-अलग कार्बन से, एडजेसेंट कार्बन से अटैच्ड है, vicinal. Vicinal dihalides have two halide group which are attached to two adjacent carbon atoms in the same compound. एक ही कंपाउंड है बट उसमें दो हैलोजन कनेक्टेड है अलग-अलग, अलग-अलग मतलब एडजेसेंट कार्बन एटम से। विसिनल जब भी याद करना बस एडजेसेंट वर्ड याद रख लेना, बस इतना सा काम करना है, ठीक है। सो, इसका एग्जाम्पल कौन सा होगा? इसका एग्जाम्पल दूसरा वाला, जैसे कि ये कार्बन है तो इस पे हैलोजन लगा है, इसके बगल वाले, मतलब इसको खुद से भी मतलब है, बगल वाले से भी मतलब है, तो इन पे लगा है हैलोजन, ये हो गया आपका विसिनल। क्या ये बात सबको क्लियर है? मैं फिर से डेफिनेशन रीड करती हूँ। Geminal dihalides have both halide groups attached to the same carbon atom of the compound, whereas vicinal halides dihalides have two halide groups which are, which are attached to the which are attached to the adjacent carbon atoms in the same compound. ठीक, कंपाउंड तो एक ही होगा, कंपाउंड तो एक ही होगा, बट स्टिल। अच्छा एक बात और सुनो, वन मोर थिंग, अगर ये बन के आए तो क्या ये विसिनल है? क्या ये विसिनल हो गया? जेमिनल तो ऑब्वियसली नहीं है, लेकिन विसिनल हो गया? नहीं, एडजेसेंट कार्बन पे नहीं है। भाई हम अपनी बात कर रहे हैं, पड़ोस की बात कर रहे हैं, हम अपने लंदन में कोई हमारे, अ, बुआ फूफा रहते हैं उनकी बात थोड़ी कर रहे हैं, तो वो नहीं आ रहा है, ठीक है। सो दिस इज नथिंग, ये कुछ नहीं है, ये ना जेमिनल है ना विसिनल है, ठीक। कब पता चलेगा जेमिनल विसिनल? या तो सेम कार्बन पे अटैच होगा या तो एडजेसेंट कार्बन पे अटैच होगा। ये बात आपको बस फोकस रखनी है, ठीक है। चलो now you can take the screenshot if you want. Uh, okay, ये भी आपको ले सकते हो क्योंकि आपको यही एग्जाम्पल है, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल ये वाला था और इस वाले का एग्जाम्पल ये लिख लेना, ठीक है। बात समझ में आई? जेमिनल विसिनल, जल्दी से नोट करो इसको। अ, ओके ले लो, पहले स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया। Okay, moving on to the next thing, trihalogenated. अब यार अगेन तीन हैलोजन लगाओ तो ट्राई हैलोजनेटेड। ये क्या होते हैं? Haloalkanes that have three halogen group attached to the carbon chain are known as trihalogenated. Example क्या हो सकता है इसका? इसका एग्जाम्पल हो सकता है क्लोरोफॉर्म, ठीक। इसका एग्जाम्पल हो सकता है आइडोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म। इसको क्या बोलते हैं? हाँ एक बात और, इनके जो एग्जाम्पल्स होते हैं उनको बोलते हैं हेलो फॉर्म। क्या बोलते हैं? हेलो फॉर्म, यानी कि हैलोजन साथ में फॉर्म लगा देना है, ठीक है। क्लोरोफॉर्म क्या होता है? C H C L three, right, एक हाइड्रोजन तीन क्लोरीन, हाँ बैलेंस है, ठीक है। तो C H C L three. Iodoform बोल सकते हो, right, C H I three, bromoform बोल सकते हो, C H B R three, तो इस तरीके से जिनमें तीन हैलोजन अटैच्ड होंगे वो होंगे ट्राई हैलोजनेटेड कंपाउंड्स। ठीक है, पढ़ ली ये बात हमने, ओके। कहाँ गया, कहाँ गया, यहाँ रहा, नहीं ये रहा। ठीक है, तो हमने इसमें क्या पढ़ा, हमने इसमें दो तीन चीज़ें पढ़ी, जैसे कि पहली बात हमने जानी कि एक तो हमारे होते हैं मोनो, मोनो हैलोजिनेटेड कंपाउंड्स या मोनो हैलोजन जिसको बोलते हैं, then di halogenated compounds and then tri halogenated compounds. क्या ये बात सबको क्लियर है? ये चीज़ विजिबल है? Let me check, yes it is visible, okay. So ये जो मोनो हैलोजन है, मोनो हैलोजन कितने पार्ट्स का है भाई? फर्दर तीन पार्ट्स का है, 1 डिग्री, 2 डिग्री एंड 3 डिग्री। लेकिन हम इसको डिस्कस करेंगे एल्काइल हैलाइड्स के टाइम पे, ठीक है, अभी बताऊंगी मैं इसको क्या बोलते हैं। डाई कितने टाइप्स का है? दो टाइप का, और डाई हैलोजिनेटेड कंपाउंड्स के दोनों चीजें याद रखना इंपॉर्टेंट है, अभी से बता दे रही हूँ मैं, ठीक है। तो इसको लिखते हैं यहाँ पे, एक होता है आपका, बहुत ज़्यादा कंजस्टेड हो रहा है, इसको मैं नीचे कर देती हूँ, हाँ अब सही है। एक को कहते हो आप डाई हैलोजन में जेमिनल, एक को कहते हो आप विसिनल। एंड में मैं यहाँ से हट जाऊंगी तो आप इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, ठीक है, जेमिनल एंड विसिनल, इसका एंड में स्क्रीनशॉट लेना, पूरे पूरा ये जो चार्ट है अभी मत लेना, ठीक है। जेमिनल विसिनल, जेमिनल समझ गए खुद के कार्बन पे, विसिनल समझ गए एडजेसेंट कार्बन पे, आसपास वाले, अ, लोग हैं ये जो दूसरों की बातें ज्यादा करते हैं, ठीक है। चलो पहला क्लासिफिकेशन हमारा खत्म हो गया on the basis of halogen, number of halogens. आते हैं सेकेंड पे, चलो यहां से, यहां से। So classification on the basis of type of hybridization of the carbon atom directly bonded to the halogen atom. Now जब ये आप हाइब्रिडाइजेशन की बात करते हो तो कार्बन में हमारे कोर्स में सिर्फ दो हैं, sp3 hybridization, sp2 hybridization, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन समझ रहे हो ना किस तरीके से, जैसे sp3, sp2, तो कार्बन क्या होता है भाई, चार वैलेंसी होती है, तो या तो sp3 होगा या तो sp2 होगा, ठीक है। sp3 के टाइम पे सिंगल बॉन्डेड होगा, sp2 के टाइम पे डबल बॉन्डेड होगा, वो उस पे आते हैं अभी फिलहाल। तो फर्स्ट है compounds containing sp3 carbon halogen bond, sp3 carbon halogen bond. इसमें होता है नंबर वन आपका एल्काइल हैलाइड्स, ये सब कुछ आई गेस हम्म, सही है एकदम। इसमें जो आपका नंबर वन होता है वो होता है एल्काइल हैलाइड्स, ठीक है। अब ये क्या होता है एल्काइल हैलाइड? एल्काइल, अच्छा एल्काइल हैलाइड को ही हैलोजन बोलते हैं, ये पता है ना, अभी अभी बताया था स्टार्टिंग में। So the monohalogen derivatives of alkanes are called alkyl halides, ठीक, वही जो मोनोहैलोजनेटेड है 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री में, वही यहाँ पे हमें पढ़ना है।
These are classified as primary यानी कि 1 डिग्री, सेकेंडरी यानी कि 2 डिग्री, टर्शरी यानी कि 3 degree alkyl halides, depending upon whether the halogen atom is attached to a primary, secondary और टर्शरी कार्बन एटम्स रिस्पेक्टिवली। यानी कि, यानी कि जो हैलोजन है वो किस कार्बन से कनेक्टेड है, ऐसे कार्बन से जो एक कार्बन से कनेक्ट है, या ऐसे कार्बन से जो दो कार्बन से कनेक्ट है, या ऐसे कार्बन से जो तीन कार्बन से कनेक्ट है। तो उस टाइम पे जो बॉन्ड बनता है, उस टाइम पे जो कंपाउंड होता है, उसे हम क्लासिफाई करते हैं एज 1 डिग्री, 2 डिग्री एंड 3 डिग्रीज में। क्लियर है? अब मेरे ख्याल से मेरे बत-, बताने के पहले समझ रहे होगे 1 डिग्री में कितने कार्बन होंगे, कितने कार्बन से अटैच होगा, 2 डिग्री में कितने से और 3 डिग्री में कितने से। नहीं समझ रहे हो? चलो फिर समझाते हैं जिसको समझ में नहीं आ रहा है। अगर हम बात करते हैं 1 डिग्री, ऐसा करती हूँ मैं यहाँ पे बात आपको समझती हूँ, समझाती हूँ, ठीक है। जब हम बात करते हैं 1 डिग्री तो बच्चों ये कार्बन है हमारा, सिंपल, एक कार्बन दूसरे कार्बन से कनेक्टेड है, ये कार्बन एक कार्बन से कनेक्टेड है एंड साथ में हैलोजन लिया हुआ है, तो ये कहलाएगा हमारा 1 डिग्री या फिर प्राइमरी। क्या क्या बोलेंगे इसको? You can call it as primary alkyl halide और we can also say it as 1 degree, ठीक, प्राइमरी या 1 डिग्री जिसको बोलते हैं। जरा सेकंड पे आते हैं। हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो फर्दर 2 कार्बन से कनेक्टेड है। हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो फर्दर 2 कार्बन से कनेक्टेड है, तो इसको हम बोलेंगे सिंपली सेकेंडरी और 2 डिग्री, सेकेंडरी और 2 डिग्री। क्लियर है? अभी मैं और क्लियर करती हूँ इस बात को, पहले समझ लो। फिर क्या है, फिर क्या है भाई 3 डिग्री। 3 डिग्री क्या होता है भाई? हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो फर्दर 3 कार्बन से कनेक्टेड है, तो इसको आप बोलोगे 3 डिग्री और टर्शरी, ठीक है। या कार्बन जहां मैं लगा रही हूँ ना वहां आर भी हो सकता है, एल, अ, एल्काइल भी हो सकता है, एल्केन भी हो सकता है, आर जो मैं बोल रही हूँ, ठीक है, क्योंकि कई जगह पे कार्बन दिया रहता है, कई जगह पे आर, दोनों सही होंगे, ठीक है। मैं आप बोल सकती थी कि आर, राइट, ये जो कनेक्टेड है ये, ठीक, तो वो दोनों ही सही होते हैं। फिलहाल इसको हटाओ, इससे कोई मतलब नहीं है। अभी आपको जो मेन फोकस करना है वो कैसे याद करेंगे मैम हम ये चीज़, इस चीज़ को तो याद करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, जहां से हैलोजन कनेक्ट है उस कार्बन पे पूरा फोकस कर लो। ये हैलोजन इस कार्बन से कनेक्टेड है, चलो हम इस पे फोकस करते हैं, ठीक है। हमने इस पे सर्कल कर लिया, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्टेड है वो फर्दर एक कार्बन से कनेक्टेड है तो उसको बोल दिया वन डिग्री। तो जो कार्बन कनेक्टेड है उस पर मेन फोकस करना है। यहाँ पे जो मैंने आपको एग्जांपल्स दिए देखने में आसान लग रहे हैं, कुछ एग्जांपल्स टफ होते हैं, मैं आपको भी यहीं पे बना के दिखाऊंगी, ठीक है। यहाँ पे देखो हैलोजन किस कार्बन से कनेक्टेड है, यहाँ पे होगा आर, यहाँ पे होगा सी बोल लो या फिर आर, जो भी बोल लो, ठीक है। अगेन हैलोजन इस कार्बन से कनेक्टेड है, हमें इस पे फोकस कर लेना है, सिंपल, ठीक। हमने इस पे फोकस किया, हमने देखा ये दो कार्बन से कनेक्टेड है तो हमने इसको नाम दे दिया सेकेंडरी। यहाँ पे हैलोजन इस कार्बन से कनेक्टेड है, हमने इसको क्या कर दिया, इसको फोकस कर लिया इस पे। ये फर्दर तीन कार्बन से कनेक्टेड है, हमने बोल दिया टर्शरी। बताओ किसी को कोई कंफ्यूजन है इसमें? मेरे ख्याल से नहीं होगी। चलो अब जरा कुछ और तरीका देखते हैं। Halogen for example I can say, I can say ये एग्जांपल मान लो सी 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 सी, हम्म, और यहाँ पे लगा दो एक्स। अब मुझे बताओ, खुद से सोचना, पहले आप खुद से आंसर देना, then I will give you the answer. क्या है ये वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री क्या है? सोचो सोचो जरा, सोचो मुझे क्या हुआ है। हाँ ठीक है, मेरी आवाज़ खराब है, चुप हो जा रही हूँ, ओके। हाँ बताओ बड़ा, यहाँ पे कौन सा है ये, क्या है? वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री क्या दिख रहा है? चलो सोच लिया अपने मन में, मन में रखो। अब मैं यहाँ पे बताती हूँ, हैलोजन को नहीं मार्क करना है, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है हमें उस पर क्या करना है, हमें उस पर फोकस करना है। चलो हैलोजन इस कार्बन से कनेक्टेड, हमने इस पर फोकस कर लिया। हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कितने कार्बन से कनेक्ट है ये बताएगा। अब कई लोग सोच रहे होंगे कि भाई वन टू थ्री टर्शरी ये वो वो ये, नहीं, हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है भाई वो तो एक ही कार्बन से कनेक्टेड है, वो तो सिर्फ एक ही कार्बन से कनेक्टेड है। ये सब तो, ये सब तो इस वाले कार्बन से कनेक्टेड है ना। बात समझ में आ रही है? हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कार्बन कितने कार्बन से कनेक्ट है, तो वो तो मेरे हिसाब से एक ही से है, तो ये होगा वन डिग्री ना कि थ्री डिग्री। कई बच्चों ने थ्री डिग्री सोचा होगा, अगर आपने वन डिग्री सोचा है तो अपने आप को थोड़ा ऐसे ऐसे कर लेना, ठीक है। अगर आपने वन डिग्री सोचा है देन यू आर राइट, ठीक है। और बताओ, और एग्जाम्पल दूं अब। अच्छा बताओ ये क्या होगा? चलो ठीक है, बाकी एच वेच मैं अभी फिल नहीं कर रही हूँ, आपको जब आएगा तो एच भी आएगा। अब बताओ क्या होगा, सोचो। हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है उस पर फोकस किया, वो फर्दर एक, एक, दो, तीन, तो ये होगा आपका थ्री डिग्री। बोलो मेरी बात सबको समझ में आ रही है? हैलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो कितने कार्बन से कनेक्ट है ये डिसाइड करता है। इसी से पता चलता है कि जो पर्टिकुलर कंपाउंड है वो वन डिग्री है, टू डिग्री है या थ्री डिग्री है, ठीक है। चलो अ, इसका स्क्रीनशॉट मैंने शायद नहीं लिया था, नहीं किस वाले का नहीं बोलता, इसका नहीं बोलता ना। चलो इसको नोट कर लेना और इसका स्क्रीनशॉट ले लेना।
चलो ले लो जल्दी से स्क्रीनशॉट। ओके नेक्स्ट हमने क्या पढ़ लिया, हमने पढ़ लिया एल्काइल हैलाइड्स। चलो मार्क कर देते हैं जल्दी से अपने चार्ट में। एल्काइल हैलाइड्स कितने पार्ट्स में, फर्दर, फर्दर है तीन पार्ट में। क्या क्या बोलेंगे इसको, 1 डिग्री, 2 डिग्री एंड 3 डिग्री। आप इसको प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी भी बोल सकते हैं, राइट। प्राइमरी, देन चलो चलो रहने दो, रहने दो, रहने दो भाई, विजिबल, ओके चलो 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री। हम्म, कहाँ तक कंप्लीट किया है हम लोगों ने, ये कंप्लीट कर लिया है। Then comes, then comes, uh, allylic. Okay now allylic halides. कितना ज़्यादा कंफ्यूज हो रहा है ना तुम लोग एकदम से कि मैम ये क्या आपने बोला, एल्काइलिक हैलाइड्स, एलाइलिक हैलाइड्स। देखो एल्काइल हो गया, अब एलाइलिक पे आए। एलाइलिक क्या होता है, ये एक ऐसे कंपाउंड्स हैं, ये वही वाले, अब वो ये वो वाले वो लोग आ गए हैं जो दूसरों की बातें करते हैं, ठीक है, अपने नहीं दूसरों की बातें। तो डबल बॉन्ड से जो दो कार्बन कनेक्टेड होंगे उसके पड़ोस में, उसके मतलब बोल दो बगल वाले, उसके आसपास वाले में जो हेलोजन कनेक्टेड होगा वो कहलाएगा, उस वाले कंपाउंड को कहलाएँगे एलाइलिक हैलाइड्स। नहीं समझ में आया ना, बताते हैं। In these halides, the halogen atom is linked to sp3 hybridized carbon atom, which is then linked to a carbon-carbon double bond, that is to an allylic carbon. यानी कि इस एग्जाम्पल को आप ध्यान से देख लो, सब समझ में आ जाएगा। कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, दो कार्बन आराम से डबल बॉन्ड, मतलब दो लोग बैठे हुए हैं आराम से बातें कर रहे हैं, बगल वाले कार्बन के साथ अगर हेलोजन लग गया तो वो कहलाएगा एलाइलिक हैलाइड। क्या बात समझ में आ रही है सबको? फिर से समझो, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, लेकिन इन दोनों कार्बन से मतलब नहीं है, मतलब किससे इनको, इनको मतलब है बगल वाले कार्बन में जो हेलोजन लगा हुआ है उससे इनको मतलब है। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? मैं अभी वैलेंसी बार बार फिल नहीं कर रही हूँ, यहाँ पे सी एच टू होगा, ठीक है। सो डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन पे हेलोजन कनेक्टेड है तो वो कहलाएगा एलाइलिक हैलाइड। बात सुन में आई? एल्काइल भी यही था, देखो एल्काइल की जब बात करते 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री, वो अपने कार्बन वाली बात हो रही थी, था वो भी एस पी थ्री में, राइट। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे डबल बॉन्डेड से जो कनेक्टेड है उसके बगल वाले कार्बन में अगर हेलोजन लगा है तब हम उसको बोलेंगे एल्काइल या सॉरी एलाइलिक हैलाइड्स। क्या ये बात सबको क्लियर हुई? एलाइलिक हैलाइड सबको क्लियर हो गया? ओके चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अगर मैं आपको इसके एक दो क्वेश्चन और बताऊं तो कैसे, चलो बेंजीन का एग्जांपल लेते हैं। ये हमारा बेंजीन है, ठीक है, मानती हूँ मुझसे नहीं बनता है अच्छे से, इट्स ओके, डोंट लाफ। ये हमारा बेंजीन है, ये डबल बॉन्ड वाला कार्बन है, ठीक, ये डबल बॉन्ड वाला कार्बन है। अब ये बताओ यहाँ पे अगर मैं लगा दूं एक हैलोजन तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा एलाइलिक हैलाइड। क्या हो जाएगा? एलाइलिक हैलाइड। देख लो, सुन लो, सोच लो, समझ लो और फिर बताना आया कि नहीं आया। पहले सब ट्राई करो फिर सही चुनो, काइंड ऑफ थिंग, ठीक है। तो देखो डबल बॉन्ड वाले से नहीं कनेक्टेड है, डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन से कनेक्टेड है, तो ये हो गया हमारा एलाइलिक हैलाइड। ये यहाँ भी हो सकता था, राइट भाई, सिंपल सी बात है, किसी भी, किसी भी आसपास वाले की बात कर रहे हैं, अपनी खुद की बात नहीं कर रहे हैं, तो ये इनके ऊपर है ना कि फिर हम तो देख के ही बताएंगे, इधर की बात करें चाहे उधर की बात करें, कहलाएंगे तो ये चुगलखोरी, यानी कि कहलाएंगे तो ये एलाइलिक हैलाइड ही। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? आसपास वाले से, डबल बॉन्ड के आसपास वाले कार्बन से अगर कोई भी हैलोजन कनेक्ट है उसको बोलेंगे एलाइलिक हैलाइड। जल्दी से देखो, स्क्रीनशॉट लो और बताओ आया या नहीं आया। आ गया? पक्का आ गया? पक्का वाला प्रॉमिस? ओके चलो, बेंजाइलिक हैलाइड्स। अब यार क्या यार, ये तो वही बात हो गई कि चुगलखोर और, और मतलब चुगली करने वाले अलग-अलग होते हैं, है तो दोनों एक ही जैसे ना, तो यहाँ पे भी सेम है, यहाँ पे बेंजीन की बात होगी सिंपल। अगर हैलोजन एटम लिंक है sp3 hybridized carbon atom से, which is then linked to an aromatic ring, that is to a benzylic carbon, then it is known as benzylic halide. क्या कहलाएगा ये? बेंजाइलिक हैलाइड। यानी कि ये हमारा बेंजीन है, राइट। तो वो बोल रहा है halogen atom is linked to sp3 hybridized carbon atom which is then linked to an aromatic ring, then linked to an aromatic ring. तो ये हो गया इसका एग्जाम्पल, ठीक है। मुझे ये बताओ, सॉरी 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 सॉरी, आप सोच के बताओ क्या ये सही है या नहीं, जल्दी से सोच के बताओ, तब तक मैं ज़रा अपना माइक सेट कर लूँ, देख लूँ कि सही है या नहीं। आपके साथ साथ मेरा माइक भी ख़राब हो रहा है क्योंकि आज इसका सही है, एकदम सही, एकदम वाह वाह, ओके चलो। क्या ये बात सबको, हाँ क्या ये बात सही थी? सोचो। अब एक बात मेरी नोट करना, थोड़ा सा मेरी बात को जान लो पहले तो। जब हम बात करते हैं बेंजाइलिक हैलाइड की, या जब हम बात करते हैं बेंजाइलिक कार्बन, ये बेंजाइलिक कार्बन क्या होता है, या ये बेंजाइलिक ये सब क्या है? अगर हम बेंजाइलिक हैलाइड या बेंजाइलिक कार्बन की बात करते हैं तो हम कभी भी इस चीज़ की बात नहीं बोलते हैं। सब लोग कंफ्यूज हो गए होंगे ना कि मैम क्या बता रही हैं आप, क्या बेंजाइलिक बेंजाइलिक। तो मेरी बात को ध्यान से सुनो, जब जब बेंजाइलिक हैलाइड आएगा तो उस टाइम पे ये है क्या, चुगलखोर है सारे। ये देखो डबल, ये मान लो ऐसा था, डबल बॉन्ड के साथ वाले कार्बन पे कनेक्ट हो जाएगा तो यार वो तो फिर चुगलखोर नहीं कहलाया ना, वो तो अपनी बात कर रहा है, अपनी बात बताने में चुगलखोरी नहीं होती। यानी कि यहाँ पे डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन से कनेक्ट होगा वही कहलाएगा हमारा बेंजाइलिक हैलाइड। ध्यान से सुन लो, ध्यान से समझ लो, अपनी चुगलखोरी करना इज नॉट चुगलखोरी। अपनी बात हम बता रहे हैं भाई, सामने सामने बता रहे हैं, तो हम थोड़ी चुगलखोर हुए, हम तो चुगलखोर हुए जब हम दूसरों की बातें कर रहे हैं। तो ये वाला स्ट्रक्चर रॉन्ग हो जाएगा। वाई? बिकॉज यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि डबल बॉन्ड के साथ में हेलोजन लगा है, जो कि पॉसिबल नहीं है। अपनी बुराई करना इज नॉट चुगलखोरी। यहाँ पे हम देखेंगे तो ये डबल बॉन्ड, अच्छा कोई इसमें तो कंफ्यूज नहीं है, कोई ऐसा तो नहीं है जिसको लग रहा है मैम ये क्या बना रही है, कार्बन कार्बन कुछ इस तरीके से बोल लो, 1 2 3 4 5 6, ये होता है एक्चुअली में बेंजीन, राइट। 6 कार्बन कनेक्टेड होते हैं, वो एक रिंग बनाते हैं, तो that is a benzene ring, ठीक है, सी सिक्स एच सिक्स जिसका फॉर्मूला होता है बेंजीन का, ठीक है, इसमें कंफ्यूज मत हो ना बच्चों। नाउ तो चुगलखोरी ना क्या कर रहे हैं यहाँ पे, चुगलखोरी, ठीक, तो चुगलखोरी खुद की नहीं होती, दूसरे की होती है। तो डबल बॉन्ड के बगल वाले कार्बन से जो हेलोजन अटैच होगा बेंजीन में, केवल केवल बेंजीन में। जब आप एलाइलिक की बात करोगे तो आप बोलोगे मैम एलाइलिक भी तो सेम है, तो बच्चों वो सिर्फ बेंजीन नहीं है, ये एक एरोमेटिक रिंग हो रही है, एक बेंजीन रिंग की ही पर्टिकुलरली बात हो रही है। तो इस टाइम पे सी एच थ्री एक्स, तो ये हो गया हमारा क्या, बेंजाइलिक हैलाइड। फिर से मैं रीड कर रही हूँ। In these halides, the halogen atom is linked to an sp3 hybridized carbon atom, which is then linked to an aromatic ring, that is a benzylic carbon. Benzylic carbon. इस कार्बन को क्या बोलेंगे? बेंजाइलिक कार्बन, ठीक है, इस कार्बन को बोलेंगे बेंजाइलिक कार्बन, इसको बोलते हैं बेंजीन रिंग। क्या बात समझ में आ गई? बगल वाले कार्बन, चुगलखोरी बगल वाले की होती है, खुद की नहीं होती है। सबसे मेन बात यहाँ पे ये, take the screenshot if you want. चलो इसको मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ा रही हूँ, पता है आपको, लाइक बहुत ओवर डिटेल में पढ़ा रही हूँ। What is the reason? Reason is only this कि कंफ्यूजन ना हो, कंफ्यूजन हो जाती है बाद में दिक्कत आ जाती है, ठीक है। तो कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं इसको बहुत ज़्यादा, अ, उसमें पढ़ा रही हूँ, ताकि जब आपके पास एकदम से क्वेश्चन है so that you will not get confuse कि ये क्या है वो क्या है, हमने नहीं पढ़ा, या माइक, आज माइक बड़ी दिक्कत कर रहा है। ओके सो हाँ, अब भैया एस पी थ्री हम लोगों ने कर लिया, एस पी थ्री फिल कर दूँ मैं? ओके कहाँ गया, हम्म, ठीक है, तो ये हो गया हमारा बेंजाइल, ये हो गया हमारा एलाइल। बेंजाइल समझ गए ना, बना दूं यहाँ पे, बगल वाले कार्बन से हैलोजन कनेक्ट है, बगल वाले कार्बन से हैलोजन कनेक्ट है, ठीक है। एलाइलिक क्या होता है? एलाइलिक भी वही होता है भाई, डबल बॉन्ड वाले कार्बन के बगल वाले कार्बन से हैलोजन कनेक्टेड है। यहाँ पे टू होगा आई गेस, राइट, हम्म, ठीक है, तो ये हो गया हमारा। चलो हम लोग पढ़ रहे थे sp2 पे आते हैं जल्दी से। अब जो कंपाउंड्स sp2 ले रहे हैं, यानी कि compounds containing sp2 CX bond बना रहे हैं, उसमें क्या हो रहा होगा? तो उनमें दो टाइप के होते हैं। एक पहला है आपका विनाइलिक, राइट, विनाइलिक। विनाइलिक क्या होता है यार? The halogen atom is linked to that carbon which has carbon carbon bond. जब हम sp3 की बात करते हैं ना तो चुगलखोर है सारे के सारे, उसमें ज़्यादातर चुगलखोर भरे हुए हैं। जब हम sp2 की बात करते हैं वो सेल्फ ऑब्सेस्ड वाले लोग हैं जो अपनी ही बातें करते रहते हैं, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने यहाँ गया, मैं वहाँ गया। तो ये सेल्फ ऑब्सेस्ड वाले लोग हैं। वो कौन थे? वो चुगलखोर वाले लोग थे, उनसे हमें मतलब नहीं, ये अपनी ही बात करते हैं बेचारे, ये सीधे साधे हैं। अब देखो एग्जाम्पल कितने अच्छे से लिखा हुआ है यहाँ पे, C H two double bond C H single bond X. बात सुन में, डबल बॉन्ड वाले साथ में ही कार्बन से कनेक्टेड है, जो डबल बॉन्ड वाले कार्बन है उसी से हैलोजन कनेक्ट है। भाई अपनी बात कर रहा है, क्या दिक्कत है, कुछ जा थोड़ी रहा है, अपनी बात कर रहा है। डबल बॉन्ड वाले कार्बन, दो लोग हैं बात कर रहे हैं, तो एक कार्बन कौन है जो अपनी बात कर रहा है, उससे हैलोजन जुड़ा हुआ है, कहलाएगा विनाइलिक हैलाइड। क्या कहलाएगा? Vinylic halide. ये देखो जैसे कि, अ, दो कार्बन है, C H, C H three, double bond, ये, ये दोनों कार्बन की बात चल रही है, ये अपने ही डबल बॉन्ड वाले कार्बन से ही कनेक्टेड है एक हैलोजन, तो इसको हम बोलेंगे विनाइलिक हैलाइड्स। क्या ये बात सबको क्लियर हुई? डबल बॉन्ड में खुद से ही बना रहा है, अपनी बातें कर रहा है, तो क्या गलत है? चुगलखोर नहीं है तो वो क्या कहलाएगा? sp2 वाले चुगलखोर नहीं होते, sp3 वाले ज्यादातर चुगलखोर होते हैं, ठीक है। तो विनाइलिक कौन हो गया? विनाइलिक वो हो गया जो डबल बॉन्ड के साथ में ही कोई हैलोजन जुड़ जाए तो इसको बोलेंगे vinylic. These halogen, the halogen atom is linked to the carbon atom which has carbon carbon double bond. Double bond है उसी से लगा हुआ है, ठीक है। सबको समझ में आ रही है? स्क्रीनशॉट लो जल्दी से इसका। ओके, आगे बढ़े। Okay, next aryl halides. Aryl halides क्या होते हैं? In these halides the halogen atom is directly linked to the aromatic ring. The carbon atom linked to the halogen atom X is sp2 hybridized. Again यार अपनी बात कर रहे हैं, ये हैलोजन हो गया, अभी जो मैंने आपको एक डायग्राम बना के काटा था ना वो, ये हैलोजन हो गया, डबल बॉन्ड होगा भाई, डबल बॉन्ड के साथ ही कनेक्टेड है एक हैलोजन, तो ये हो गया हमारा एराइल हैलाइड। देखो जब एराइल वाला वर्ड आता है ना तो वो बेंजीन वाली बात हो रही होती है, ठीक है। एल्काइल जब बात होती है तो वो हेलोजन बोल रहा होता है। एराइल, एराइलिक, ये सब आते हैं हमारे हेलोएरीन्स में, या ये सब आते हैं बेंजीन वाली बात हो रही थी सिंपल, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा एराइल हैलाइड। जब बेंजीन के डबल बॉन्ड जिसमें है उसी में एक हैलोजन लगा है तो वो sp2 में आता है, sp2 चुगलखोर नहीं होते, खुद की बात कर रहा है, एराइल हैलाइड्स कहलाएगा। Aromatic halogen compounds are called haloarenes, as I told you, इन्हीं को तो हेलोएरीन्स बोलते हैं जो एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। Thus benzylic and aryl halides are special types of these haloarenes. ये स्पेशल टाइप होते हैं हेलोएरीन्स के, उसी के अंडर पढ़े जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे था पूरा वीडियो, चलो बताओ जल्दी, सबको सब कुछ क्लियर है? हम लोगों ने क्या नहीं लिखा, हम लोगों ने विनाइलिक नहीं लिखा, हम लोगों ने एराइल नहीं लिखा। चलो लिख लेते हैं जल्दी से। विनाइलिक, विनाइलिक क्या होगा भाई? कार्बन कार्बन डबल बॉन्डेड है, साथ में एक हेलोजन लगा हुआ है, तो ये कहलाएगा हमारा विनाइलिक। एराइल क्या हुआ? एराइल मतलब बेंजीन की बात हो रही है, ये हमारी बेंजीन हुई, ठीक, सही है, हाँ ये हमारी बेंजीन हुई, यहीं से लगा हुआ है एक एक्स। बहुत बेकार बनाती हूँ मैं ये benzene, I don't know why, ठीक है, चलो थोड़ी सही है। हाँ तो ये लगा हुआ है इससे, तो आपको फर्क समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे ध्यान से देखो, जब आप एलाइल और बेंजाइल दो हैं तो वहां पे भी दो हैं, सेम होते हैं दोनों, लेकिन फर्क क्या है, केवल और केवल एक बगल वाले की बात करता है, एक खुद की बात करता है। इसका, इसको मैं एक बार चलो जल्दी समझाती हूँ, फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आप, ठीक है। सबसे पहले बोल रहा है क्लासिफिकेशन ऑफ एल्काइल या एराइल हैलाइड्स दो टाइप से होते हैं, दो बेसिस पे होते हैं। पहला बेसिस होता है on the basis of number of halogens attached है, कितने। दूसरा बेसिस होता है उसके हाइब्रिडाइज स्टेट में, that is sp2 and sp3। जब हम बात करते हैं बच्चों on the basis of number of halogen, तो वो तीन टाइप्स का होता है, जिसको हम बोलते हैं mono halogenated, di halogenated, tri halogenated. Mono halogenated वो होता है जो कार्बन कितने हैलोजन से कनेक्टेड है, तो वो मोनो हैलोजनेटेड, ठीक। डाई हैलोजनेटेड, दो हैलोजन लगे होंगे कार्बन में तो वो डाई हैलोजनेटेड है। डाई हैलोजनेटेड फर्दर दो टाइप्स का होता है, जेमिनल एंड विसिनल। जेमिनल जब हम बात करेंगे तो हम याद रखेंगे कि जेमिनल एक ही कार्बन से जितने कनेक्टेड होंगे हैलोजन, दो, एक ही कार्बन से दो हैलोजन तो जेमिनल, एक ही कार्बन से, सॉरी एडजेसेंट कार्बन से दो हैलोजन कनेक्टेड है तो विसिनल, ठीक। देन आता है हमारा ट्राई हैलोजनेटेड। ट्राई हैलोजनेटेड क्या होगा, जिसमें तीन हैलोजन कनेक्ट होंगे, जैसे कि क्लोरोफॉर्म, आइडोफॉर्म, ब्रोमोफॉर्म, इसको हेलोफॉर्म के नाम से जानते हैं। इसी में आते हैं हमारे पॉली पॉली हेलो एल्केन, ठीक, पॉली हेलोजिनेटेड एल्केन बोल सकते हैं। पॉली में देखो मैंने शायद बताया हो, शायद ना बताया, आई डोंट नो। आप मान लो जैसे चार, जिसमें चार लगे हों, चार हेलोजन लगे हों, क्या एग्जाम्पल हो सकता है इसका? सबने बहुत ज्यादा पढ़ा है टेंथ में भी, C C L four, carbon tetrachloride, चार का चार हेलोजन लगे एक ही कार्बन से, तो वो पॉली कहलाने लगेगा, सिंपल। यहाँ तक की बात क्लियर है। ऑन द बेसिस फर्स्ट वाला खत्म हो गया। सेकंड होता है आपका ऑन द बेसिस ऑफ उसका हाइब्रिडाइज्ड स्टेट। ये दो टाइप्स के होते हैं, S P two hybridization state and S P three hybridization state. हम बोलते हैं कि ये जो एस पी थ्री वाले हैं इनमें ज्यादातर चुगलखोर हैं। ज्यादातर कौन भरे हुए हैं? चुगलखोर भरे हुए हैं। जब हम बात करते हैं एस पी टू की तो वो सेल्फ ऑब्सेस्ड वाले हैं, अपनी बातें करते हैं। तो एस पी टू में आते हैं हमारे, सॉरी हाँ, एस पी टू में आते हैं हमारे दो कैटेगरी, विनाइलिक हेलाइड या vinyl halides and aryl halides. Vinyl halide, दो कार्बन आपस में डबल बॉन्ड बना रहे हैं, उनमें से कोई भी एक के बगल में जो हेलोजन लगा है, बगल वाले कार्बन पे नहीं, बगल में हेलोजन लगा है तो विनाइलिक। एराइल कब कहलाएगा? बेंजीन रिंग में डबल बॉन्ड जिससे लगा है उसी में एक हेलोजन लगा है तो वो कहलाएगा एराइल, ठीक है। देन हमारा S P three hybridized, hybridized carbon, ये फर्दर तीन पार्ट्स में होते हैं। इसका पहला पार्ट होता है एल्काइल हेलाइड। एल्काइल हेलाइड क्या होते हैं? जो फर्दर तीन पार्ट्स में डिवाइड होते हैं, one degree, two degree and three degree. One degree, two degree, three degree को हम बोलते हैं primary, secondary and tertiary. One degree मतलब कि कार्बन जिस हेलोजन से कनेक्टेड है, या फिर बोल लो हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो फर्दर एक कार्बन से और कनेक्टेड है। हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो फर्दर एक कार्बन से और कनेक्टेड है, तो वन डिग्री या प्राइमरी। हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो फर्दर दो कार्बन से कनेक्ट है तो टू डिग्री या फिर सेकेंडरी। हेलोजन जिस कार्बन से कनेक्ट है वो फर्दर तीन कार्बन से कनेक्टेड है तो उसको बोलेंगे टर्शरी या फिर थ्री डिग्री। क्लियर हो गई। Second comes allyl halides. Allyl halides, carbon carbon के बीच में डबल बॉन्ड है और कोई भी एक कार्बन ले लो आप, इधर साइड लेफ्ट राइट कोई भी ले लो, ठीक है, मैं ऐसे ही बता दे रही हूँ आपको। मान लो ये वाला कार्बन, इसके बगल वाले कार्बन में हेलोजन लगा हुआ है तो वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा allyl halide. Allyl halide, carbon carbon के बीच में डबल बॉन्ड, लेकिन चुगलखोर है, बगल वाले कार्बन पे हेलोजन कनेक्ट है, उसकी बात चल रही होगी यहाँ पे, ठीक है। Then comes benzyl halides, benzene ring है या बेंजीन है, सिंपल डबल बॉन्ड है। अब बेंजाइल कब कहलाएगा? जब बगल वाले, ये बेंजीन है, इसको इस, ऐसी समझ लो ये बेंजीन है, बगल में जो कार्बन है उससे कौन हेलोजन कनेक्टेड है, क्योंकि ये चुगलखोर हैं, तो ये हमारे होते हैं चुगलखोर वाले टाइप, ये होते हैं, यहाँ पे ऐसी लिख दूं मैं, ये होते हैं चुगलखोर, ये होते हैं हमारे सेल्फ ऑब्सेस्ड।
खुद की ज़िंदगी में बात कर रहे हैं, खुद ही में खुश हैं। तो ये इस तरीके से पूरा डिफाइन है। ये लास्ट के दस मिनट में जो मैंने लेक्चर दिया है, आप सिर्फ वो भी सुन सकते थे। <laughs> यही सोच रहे हो ना? नहीं, सिर्फ ऐसे सुनते हैं तो कभी भी आपको समझ में नहीं आता। अभी आ रहा होगा क्योंकि आप पहले पढ़ चुके हो, पहली सारी बातें सुनी आपने। इसको विद एग्जाम्पल समझोगे हमेशा समझ पाओगे, विदाउट एग्जाम्पल समझोगे कभी नहीं समझ पाओगे, कभी नहीं, कभी नहीं, लाइफ में नहीं। तो इसीलिए मैंने आपको ये सारे एग्जाम्पल भी साथ में लिखवाती गई हूँ। अब इसका जल्दी से ले लो स्क्रीनशॉट, फिर हम लोग टाटा बाय बाय कर लेते हैं। ले लिया सबने screenshot? Okay, so that's it for today. यहाँ पे खत्म होता है हमारा क्लासिफिकेशन वाला पोर्शन। नेक्स्ट आएंगे इसी के आगे जिसमें आपको काफ़ी चीज़ें पढ़नी है, नॉमेनक्लेचर एंड ऑल। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, keep studying.